दोस्तों आपका हार देख स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल हरसा अपना कुछ कहता है तो दोस्तों हमेशा की तरह से मैं शेता फिर से आपके सामने पस्तितूं आपकी सपनों की समस्याओं का हल लेकर लेकिन दोस्तों प्रोग्राम को शुरू करने से पहले मेरी आपसे प्रातना है कि क्रिपय आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य करें दोस्तों सब्सक्राइब के लिए सब्सक्राइब को लाल बटन को दबाए साथी बेल आइकन को भी दबाए दोस्तों ये सब्सक्राइब का बटन सिर्फ और सिर्फ है सपने में एबोशन या गर्भवात को देखना दोस्तों यदि सपने में कोई इस्त्रिया पुरुष कोई भी गर्भवात या एबोशन के कंडिशन को देखता है तो मनोविज्ञान के अनुसार ये उसके जीवन में कोई ऐसे परिशनी जो चल रही है जिसका उसे समाधा नहीं मिल पा रहा है और उसे बार-बार ऐसा फील हो रहा है कि शाय pliers वो उसकंडिशन या उस परिशानी में सफ़ल नहीं हो सकेगा इस चीज़ को वो अपने सपनों में अब चेतन मन से उसके अचेतन मन में ये बाते आती हैं जो सपनों के द्वारा उसे दिखाए देती हैं मतलब उसको एक हिंट देती है कि शायद उसके माइड में ये चल रहा है कि हो सकता है कि उसको जिस काम को वो कर रहा है उसमें से सफलता ना मिले तो दोस्तों यहाँ पर अगर हम मेलोग्यानिक पहलो को लेते वे चलते हैं तो सबसे ज़ादा जरूरी है अपने माइंड को स्टेबल करना ताकि हम अपने गोल को इसली अचीव कर सके दोस्तों दूसी तवरकर में जोतिश शांस्त्र की बात करूँ तो गर्वपात किसी भी अवस्था में देखना या भविश्य में हमारी योजनाओं के विफल होने या कोई ऐसा निर्णे जो हमने जिल्दबाजी में लिया है उसके गलत होने या उसके पस्तावे की ओर संकेत करती दोस्तों कभी-कभी यह हमारे कोई प्रिये जन्जों हमें बहुत प्रिये हमारा दोस्त रिष्चेदार हमारा कोई भी ऐसा नियर इंडियर वन जो हमें बहुत अच्छा लगता है उससे हमें अलग होने या उससे वेचारिक मदभेध होने या उसकी किसी भी तुरह उसको हानी होने की संभावना की और भी संकेत करता दोस्तों ऐसी परिसिती में सभल जाएए साधानी से अपने कारे को करिए और अपने लक्षे को प्राप्ते करने का प्रयास करिए तो दोस्तों आशा करते हूं आपको हमारी आज की जानकारी ही पसंद आई होगी ऐसी हो रोचक जानकारी क्लिक पर आप हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर अवर शेकर तब तक के लिए दोस्तों नमश्कार